हेलो दोस्तों वेलकम बैक माई चैनल आज दोस्तों हम बात करेंगे मार्किट के बारे में बहुत सारे लोग है जो कि कमेंट कर रहे हैं कि भाई बेर मार्के सुरू हो गया और कब हम प्रॉफिट में आएंगे और दोस्तों मैं आपको बता दूँ इंडिया के तरफ से कुछ अच्छी निउस निकल के आई है उसके बारे में भी बात करेंगे और हां कब आप लोग प्रॉफिट में आ सकते हो और सीवा इनु के तरफ से क्या निउस निकल के आई है इन सब चीज़ के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो चलिए जल्दी से वी कर सकते हैं चलिए शुरू करते हैं तो देखिए दोस्तों सबसे पहले अगर हम बिटकोइन की बात करें तो जी हां बिटकोइन का प्राइस धीरे धीरे नीचे जा रहा है लेकिना कल भी मैंने आपको यह चीज़ बताया था कि इसका एक सपोर्ट बन रहा है वह लगभग य यहां पर इन दोनों चीज को यह तर्ले के बाद उपर और नीचे जा रहा है तो इन दोनों छीज को आपको देखना है अब बात आती है कि आखिर बिद धीर मार्केट तो कंफार में की अभी नहीं आया है शुर्प क्योंकि दोस्तों अभी बूल मार्केट तो ढग से आया ह है तो हवा का का क्रेक्शन लेता है और जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो इतना उपर जाने के बाद लगभग नया ओर टाइम हाई टैश करने के बाद इसने उपकर क्रेक्शन लिया तो दोस्तों यह एक नॉर्मल सी बात है तो करेक्शन तो इसको लेना ही था क्योंकि दोस्तों आप जब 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 बिटकोइन का चार्ट या फिर किसी भी कोईन का चार्ट देखोगे जब जब यह अपने और टाइम हाई को टच किया है या फिल अगभग ऊपर गया है तो उसके बाद अच्छा ख को आपको ध्यान में रखना है बाकी उपर देखें तो यह एक रसिस्टेंस है अगर इसको तोड़के 67,000 डॉलर पर होड़ करता है तो बिटकोइन का प्राइस आपको दुबारा से उपर जाता हुआ देखने को मिलेगा तो यह तो बात करते हैं यहां पर इंडिया की तरफ यहां पर जो हमारे इंडिया सेंट्रेल बैंक के गवंडर है उन्होंने कहा था कि क्रिप्टो करेंसी इस अ वैरी सीरियस कॉंसर्ण यानि यह काफी ज़्यादा सीरियस मुद्धा है इस पर ध्यान रखा जाए तो दोस्तों लगभग यह निउस दस नॉमबर को आई थी जै आखिर इसका करना क्या है क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं अभी क्रिप्टो करेंसी के ऊपर करने की बात चल रही है तो उसी चीज़ को यहां पर देखते वे यहां पर मीटिंग रखी गई है जो की लगभग 15 नॉमबर को हो जाएगी यहां पर वजीर एक्स के सियो COIN DCX के CEO, COIN SUS قBER के CEO उन सब को यहां पर बुलाए गया है और कुछ-कुछ ऐनलिस्ट है उनको भी यहां पर बुलाए गया है तो बहुत सरे लोग है जो की क्रिप्टो करणसी से जुड़े में हैं उन सब बड़े-बड़े लोगों को यहां पर बुलाए गया है इस है उनको वहाँ पर बता पाएंगे और गवर्मेंट को भी एक सला दे पाएंगे कि आखिर उनको क्या करना चीए क्यूंकि दोस्तों बाहर देखेंगे तो बहुत सरी पॉजिटिव नियूस निकल क्या रही है बहुत सरे बैंक आ गये हैं जो कि क्रिप्टो करेंसी की सर्वीसे दे रहे हैं लेकिन अभी इंडिया में ऐसा कुछ भी नहीं आया है तो उस चीज़को यहाँ पर देखते वे हमारी जो इंडिया है वो भी इसके उपर कदम उठा रही है हलाकि इंडिया को तरफ से एक पहला कदम है क्रिप्टो करेंसी को लेकर तो यह काफी अच्छी बात ह से हैं तो यह काफी इच्छी बात है के लिए बाकि दोस्तों अब हम बात करते हैं पर सिबाइनु की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि सीबा इनुका यह जो ट्राइंगल पैटर्ण बन रहा है इसको यहाँ पर ब्रेक कर दिया है और ब्रेक करने के बा जीरो डबल जीरो 5 2 2 0 डॉलर पे तो यहां पर इसका एक support बन रहा है और यहीं से इसका price आपको उपर जाता हुआ देखने को मिल रहा है और इसका एक resistance बन रहा है जो कि है minor लेकिन इसी को यह break नहीं कर पा रहा है और इसी को touch करके यहां पर इसका price नीचे आ जा रहा है जो कि है लगबग 0.000005500 डॉलर पे यहां पर इसका छोटा सा एक minor resistance बना हुआ है जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं यह डॉट डॉट मेंने बनाया हुआ है इसी चीज को यह break इसका रहता है तो हो सकता है इस वाले resistance को touch करने जाए जो कि है लगबग 0.006500 डॉलर पे यहां पर आप यह चीज देख सकते हैं इसी चीज को यहां पर टेस्ट करना है और टेस्ट करके अगर यह उपर जाता है तो इसका सबसे बड़ा जो major resistance है वो है लगबग यहां पर यह रेद वाला एरिया आप देख सकते हैं यह वाले काफी ज़्यादा major resistance बना हुआ है जो कि है 0.000009000 पे तो यह काफी ज़्यादा major resistance होगा जहां से इसके price ने अच्छा खासा correction लिया था लगबग आप यहां से देखोगे तो Siba Inu का price इसी resistance से लगबग 50% नीचे जा चुका है जैसे कि अगर मैं आपको दिखा हूँ तो यहां पर आप यह चीज़ देख सकते हैं 52% market यहां से नीचे जा चुका है इस इसको आप देख सकते हैं तो दोस्तों यह काफी ज़्यादा major resistance होने व Siba Inu को Friday को list कर देंगे उसके वज़े से यहां पर इसके trading volume में अच्छा खासा उचाल देखने को मिला और इस triangle pattern को इसने break कर दिया और एक और अच्छी खबर हो सकती है जो कि Robin Hood के तरफ से आपको देखने को मिले लेकिन मेरे को आसा यह लगता है कि वो news अभी नहीं आएगी वो news आईगी लगबग नमबर के आकरी में या फिर December के सुरू में इसी टाइम पर आपको सायद Robin Hood के तरफ से भी कुछ ऐसा देखने को मिल जा है क्यूंकि दोस्तों market में इसका अभी भी hype बना हुआ है और इतने time तक किसी भी coin का hype बना रहना वो बहुत ही बड़ी बात है त 20 billion token each during dip तो यह काफी अच्छी बात है सिवा आर्मी के लिए क्यूंकि दोस्तों अगर यहां पर वेल्स होगेरा buy करती रहेंगी सिवा इनु को तो सिवा इनु का price आपको यहां से दुबारा pump होता हुआ देखने को मिलेगा लेकिन दोस्तों आप लोग यहां पर एक चीज ध सबसे ज्यादा सिवा इनु token को buy करके hold किया हुआ है उन्हें से किसी भी एक wallet ने अगर सिवा इनु coin को sell कर दिया तो दोस्तों सिवा इनु का price लगभग यह सब support और resistance कुछ नहीं देखेगा और सिवा इनु का price direct नीचे आ जाएगा तो इस चीज को आप ध्यान रखेगा क्य नीचे आ रहा है तो दोस्तों आप लोग यहां पर दिक्कत मत रीजिए आपको यहां पर कोई भी घबराने की जरूरत नहीं है मैंने जैसे कि आपको बताया है यहां पर आपको dip का फाइदा उठाना चाहिए जो भी coin आपने buy नहीं किया हुआ है वो आपको मौका दिया जा